ये वाइब बैकम बैक तू अनदर वीडियो ऑफारलस गेमिंग रभाई इसे वीडियो में मैं आपको देने बाला हूँ एक दम आपी बाली संस्टिविटी जिसको लगा करने से आपके आपकाई एक दम आपी बाली हैट शोट लगने बाले हैं यार यार ये मैंने फुफ ट् तो यार फायर बटन का साइज भी आपको मैं बता दूगा तो यार थोड़ा से गेंपर देखें उसके बाद मैं आपको बता हुआ हो तो यार जो बागु कुंशनों करने तो मैं को बता देता हूं यार यह मैंने सभी 00 करके रख लिए तो अब आपको बता हुआ है किया खान सी से कर लिए तो आपको भी लुक सेटिंग है तो यह तो एगने अपको रख लेनीये कुछ सिक्स्ट divine idé नेá जिसके आम कि यारी अन्लों किसिंटिंग और हम लोग स्नाइपर स्कोप की सैटिंग देखें तो गैक्शाइपर की वह पॉनटीवीटि खोण यार चाहिं तो फारहीज कि पूές की sensitive हम लोग द्यान से देखना जिससे आपके headshot मतलब spoke on पर लगेंगे एड यार आप आपको रख लेनी है 4x spoke की sensitivity 65 जो की इनौ पर ट्रेक्ट रही और यहां पर 2x scope की sensitivity की बात कर लेते हैं जल्दी से आप जो आपको 2x scope की sensitivity रख रहे हैं तो वह रखनी है आपको कुछ आपको रखने निनाइस मतलब यह आपको यहां पर देख की बारे ओड़े की एप आ अप लोग तो गाइस जो धूर को तो स्कुक्र ज़िए को एप वह कुछ 40 के मतरब 40 40 40 के राउंड ठीक है 40 के राउंड यहां पर गाई तो रैड डॉट और थोड़ी बहुत खम ज्यादा पांच करके देखा आप लोग देख सकते हो विकोद यार अलग लग फॉर्म में लग लग काम करते हैं बट यह अपके लिए परफेक्ट रहेगी थोड़ा बह परफेक्ट पांच कम करके देख सकते हैं लोग और जो में से स्टीविट है वह जन्रल तो गाइस जन्रा आपको 100 रख लेनी है जो बात रहेती है रेड डॉट की जिससे कि आपके मतलब वान टैप एकदम उपी वाली लग जाएंगे तो आपको रैड डॉट जो रखनी है कुछ अराउंड 95 तो गाइस इससे आपके मतलब एक दम उपी वाली मूमेट विक के साथ साथ आपके मतलब हैट शॉट भी काफी अच्छे लगने लग जाएंगे एंड गाइस आपको इसमें मतलब लोग एंड डवाइस एंड खाय डवाइस दोनों के लिए संस्टीविट हम लोग बात कर लेते हैं कि फायर बटन का साइज कितना रखना है तो देख लिए मैंने फायर बटन का साइज 47 रख लख लेका है तो आप लोग भी 47 ही रख लेना एंड यह बेस्ट भाइस फायर बटन साइज है तो पहले में हंड़र्ट पे खेलता था बट अपडेट के तक तक के लिए गुडबाइ एंड टेक केर एंड थैंक्स फर वाचिंग